समस्कार बच्चों कैसे हैं आप लोग आशा करते हैं अच्छे से होगी और आपकी बढ़ाई फी अच्छे से चल रही होगी पुलिंग में हम आपको बता चुके थे कि इस पार्ट में मुकितब बताया क्या जा रहा है कि कि लिंग ठीक है कितने लिंग होते हैं हां तो तीन लिंग होते हैं किते पुरुष होते हैं तो तीन पुरुष होते हैं लिंग कौन कौन से हैं इस्तरी लिंग पुरुलिंग और नपुनसक लिंग संस्कित में तीन लिंग होते ही हैं इस्तरी लिंग पुरुलिंग और नपुनसक लिंग और हिंदी में दो लिंग हो ठीक है अब ये देखिए अब ये देखिए कि अब हमने आपको बताया था कि जिसे कहक मतलब होता है कौन कौन यदि हमें कहना है हिंद संस्कृत में और पुरुष के लिए तो हम किसका प्रयोक करेंगे कहका किसका प्रियोग करेंगे कह कह और यदि इस तरी लिंग में हमें कौन के लिए और एक वचन में ठीक है ये कह कौन किस में एक वचन में है कह मतलब कौन पूर लिंग में और एक वचन में ही यानि एक वचन के लिए ही इस तरी लिंग में कौन का प्रियोग करना पड़े तो हम क क्या बोलेंगे का तो इसको देख कर भी समझा जा सकता है कि कह पुरुष पुरुष के लिए प्रयोग किया जा रहा है और का इस तरी लिंक लिए प्रयोग किया जा रहा है तो हम लोग कह कव के कह कव के कह हम लोग क्या कर चुके थे पढ़ चुके थे इसके बारे में लोग सम आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो है इस्त्रिलिंग इस्त्रिलिंग देखे क्या है इस्त्रिलिंग में आता है आपका का पठती ठीक है इसमें क्या आता है का पठती अब यह देखे इसमें तो पिक्चर नहीं बना हूँ है शायद आपके बुक में बना हो दो यह आपकी बुक कही है का पठती क्या है यह देखे का पठती अब यहां पर जैसे और सारे चित्र बने न तो यह सारे चित्र कहा आ गया है यहां आ गया है यह का पठती यह लड़की पढ़ रही है तो प्रश्न पूछा जा रहा है का पठती कौन पठती है और दूसरी चीज़ यह याद रिखिए कि पठती जो होती है पठती से आपकी लिंग का कोई मतलब नहीं होता है पठती मतलब पठता भी होता है पठती मतलब पठती भी होता है ठीक है, तो पढ़ता और पढ़ती, दूनों के लिए पढ़ती इस्तेमाल करते हैं हम लोग संस्कृत में और का जो होता है, आपका जो करता है उससे पता लगता है कि क्रिया स्थ्रिलिंग में है कि पुलिंग में है तो का का स्ट्रिलिंग में है तो पठती भी हम क्या बोलेंगे पढ़ती है तो कौन पढ़ती है का मतलब कौन और ये क्या है एक वचन में है तो उत्तर क्या मिला बालिका पठती बालिका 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 हा बालिका एक बचन है एक लड़की पढ़ती है और बालिके दो द्यू बचन है दो लड़की पढ़ती है और बालिका बहु बचन है बहुत सारी लड़कियां पढ़ती है का पठती बालिका पठती के पठता कौन दोनों पढ़ते हैं तो उत्तर क्या मिला बालिके पठता दो लड़कियां पढ़ती हैं ठीक है द्यू वचन के साथ पठता का प्रियोग करते हैं लटलकार में पठती पठता पठन्ती पठती पठता पठन्ती तो पठती एक वचन में और पठता द्यू वचन में प्रियोग करते हैं अब आता है आपका का पठन्ती अब क्या है का पठन्ती काहा बहुत सारी कौन सी ये बहुत सारी को दियोतित कर रहे कौन पढ़ती है कौन पढ़ती है मतलब कौन बहुत सारी लड़किया पढ़ रही है कौन बहुत सारी पढ़ रही है लड़किया नहीं लड़किया तो उत्तर में हो जाएगा ठीक है तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा दो तीन चीज आपको समझ में आ गई होगी कि एक तो हम क्रिया का पता क्रिया किस लिंग में है वो हम करता से जानेंगे ठीक है और दूसरा क्या चीज है कि एक वचन का यदि करता है तो एक वचन की क्रिया होगी ठीक है और द जलम पीवती का मतलब कौन और वो भी एक वचन के लिए है ठीक है कौन अब इसम कहा से आपको समझ जाना चाहिए कि किसी एक के लिए पूछा जा रहा है कौन जलम जल पीबती पीती है कौन जल पीती है तो अजा जलम पीबती अजा अजा मतलब बक्री और वो भी एक लिंग में अजा अजे अजा ह अजा एक लिंग अजे आपका ड्यू वचन में है अजा आपका बकरी है इस्त्रिलिंग है एक वचन में है और अजे इस्त्रिलिंग ड्यू वचन में और अजा इस्त्रिलिंग बहु वचन में आता है ठीक है तो अजा जलम पीवती बकरी जल पीती है के जलम पीवती अब के से आपको समझ जाना चाहिए कि के द्यू वचन के लिए पूछा जा रहा है दो लोगों के लिए पूछा जा रहा है कि कौन दोनों जल पीती है और पीती है इसलिए बोल दिये क्योंकि के जो है इस तरी लिंक लिप्यों करते हैं दिवचन में तो के यानि कौन दो जल पीती है तो अजे जलम पीबता है दो बकरियां जल पीती है दो बकरियां क्या करती है जल पीती है ठीक है ये दिखे ये दो बकरियां है जो जल पी रही है अब क्या है काह जलम पीबनती कौन सब कहा मतलब कौन सब और यह आपको समझ जाना चाहिए कि यह जो कौन सब है यह किसके लिए आया है यह कौन सब है यह किसके लिए आया है ठीक है यह कौन सब है इस तरह लिंक लिए आया है तो कौन सब जल पीती है पीबनती जब हम बोलेंगे तो हम बोलेंगे पीती है तो उत्तर क्या मिला आजाहा बहुत सारी बकरिया जलम जलको पीती है अब जल में जो है बहु बचन नहीं हुआ क्यों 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 कि कर्म है जो करता और क्रिया दोनों में सेम आपकी क्रिया दोनों में सेम वचन होगा ठीक है आजा जिस वचन में होगा वही आपका क्रिया भी उसी वचन में होगा लेकिन कर्म में असर नहीं पड़ेगा ठीक है कर्म में कारक का प्रयोग करते हैं न तो अचाहा जलम पेवती बकरियां बहुत सारी बकरिय या बहुत सारी बकरिया बोलिए या तो आपके ये बकरिया ठीक बकरिया जल पीती हैं बकरियों से होई गया कि बहुत सारी बकरिया हैं देख लीजिए आप चित्र में देख लीजिए किती सारी बकरिया हैं वन टू त्री फूर बहुत सारी बकरिया होगे ने चार बकरिया है अब यह देखिए किम पतती क्या गिरता है अब आ गया यह नपुनशक्लिंग और वो पूलिंग खतम हो गया इस्तिलिंग खतम हो गया अब बाद आ थी नपुनशक्लिंग की नपुनसा क्लिंग से आप समझ जाएगा कि वो वस्तुएं जिनके प्राण नहीं होते हैं वो क्या है नपुनसा क्लिंग है तो किम पता थे किम किस में आएगा क्या अब हम कौन तो नहीं बोल सकते हैं कौन से तो जाए किसी किसी प्राण की कौन से मतलब हो जाता है कि कोई ऐसा प्राणी है जिसके अंदर जान हो प्राण हो ठीक है कोई या तो पुर्लिंग हो गए या तो इस्तिर लिंग लेकिन हम यदि हम कौन के ही संदर में बोलना चाहेंगे तो क्या बोलेंगे क्या बोलते हैं नपूनसक लिंग में हम क्या कप्रियों करते हैं क्या पत क्या गिरता है तो उसको हम क्या बोलेंगे किम किम इस्तमाल करते हैं एक वचन के लिए एक वचन के लिए क्या के लिए हम बोलेंगे किम किम पतती क्या गिरता है तो उत्तर क्या मिला फलम पतती फलम फले फलानी फलम एक बचन है फले दू बचन है और फलानी बहु बचन है तो क्या गिरता है फल गिरता है अब दूसरा देखे क्या है किम के पतता है के मतलब कौन दोनों गिरते है मतलब हो रहा है क्या क्या गिरता है कौन दोनों नहीं आएगा क्या गिरते हैं क्या दो गिरते हैं के का मतलब दो से है क्या दो हाँ क्या दो गिरते हैं मतलब दो चीज क्या गिरता है के का मतलब दो से संदर भी थैं क्या के अर्थ में ठीक तो अब उत्तर क्या मिला फले पतता है फले पतता मतलब दो आम गिरते हैं दो फल गिरते हैं यहां आम भी नहीं कह रहा है फल कह रहा है वो अमरूद भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो दो फल गिरते हैं फले पतता मतलब फले मतलब दो फल दो फल गिरते हैं ठीक अब देखे क्या है कानी पतंती कानी पतंती क्या हो गया मतलब कि कानी बहुत सारे क्या गिरते हैं कानी मतलब बहुत सारे होगे न क्या गिरते हैं तो कह रहा है फलानी बहुत सारे फल गिरते हैं इदर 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 देखिए फल गिरते हैं तो बहुत सारे फल पतंती गिरते हैं किम विकसती अब यहाँ पर देखिए अब दूसरा आ रहा है आपका किम विकसती अब यहां पर आपके फुल तो दिया नहीं है यहां पर फूल तो देना चाहिए लेकिन कोई बात नहीं नहीं दिया है तो कोई बात नहीं आप अपने बुक में देखिएगा किम विकसती किम विकसती मतलब होता है क्या विकसित होता है विक्सित मतलब खिलना है क्या खिलता है तो उत्तर क्या मिला कमलम विक्सती कमल खिलता है क्या खिलता है सिर्फ एक वचन के लिए पूछ रहा है एक के लिए पूछ रहा है तो उत्तर क्या मिला एक कमल खिलता है क्या विक्सता है कौन दोनों खिलते हैं यहाँ पे दो के लिए हैं ठीक है कौन दोठों खिलते हैं तो उत्तर क्या मिला कमले दो कमल खिलते हैं क्या हो गया दो कमल खिलते हैं फिर फिर आपका उत्तर क्या है कानी प्रश्न क्या है कानी विकसंती कानी मतलब बहुत सारे क्या आपके बहुत सारे क्या खिलते है तो उत्तर गया मिला कमलानी विकसंती बहुत सारे कमल खिलते हैं कमलानी विकसंती और कमल का रूप कैसे चलेगा जैसे फल का रूप चला है फलम फले फलानी तो कमलम कमले कमलानी यह आपका चैप्टर यह पूरा हो चुका है और इसमें जो पुलिंग, स्टरिंग और नपुनसक लिंग के जितने भी आपके प्रश्न वाचक शब्द आए हैं हाँ, उसके रूप और आपके जितने भी शब्द हैं उसके रूप, आपके धातु रूप जो आ रही है वो वो सब अपनी कॉपी पे लिखिएगा जरूर से और उसको एक से दो बार जरूर पढ़िएगा अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसके शब्दार्थ को, इसके शब्दार्थ को भी देखेंगे इसके शब्दार्थ को भी देखेंगे और और प्रश्णों को हल करेंगे ठीक है? यह देखिए अब उसके बाद नीचे आपके क्या है? प्रश्ण है यह सारे प्रश्णों को हम लोग हल करेंगे पहरे आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से एक से दो बार पढ़ने की कोशिश करिएगा और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में आपके अभ्यास प्रश्ण को स्वार्फ करेंगे और आप इसको याद करिएगा इसको पढ़िएगा तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में ठीके बच्चों और यदि आपके कोई क्यूरीज हो यदि आपको पूछना चाहते हूँ तो उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा और लिखकर की पूछिएगा उसका उतर हम जरूर देंगे